आज के इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको batane wala hun कि PhonePe ऐप में rupay dabit card या फिर credit card को ऐड कैसे करते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर यह बताऊंगा कि इसको ऐड करने के फ़ायदे क्या-क्या हैं और उसके बाद इसको मैं ऐड करके आपको दिखाऊंगा, जिससे आप भी अपने PhonePe में अपना रुपए का डेबिट कार्ड या फिर credit card add कर पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके फ़ायदे की। तो जब आप इसमें अपना डेबिट कार्ड या credit card add कर लेते हैं तो आप उससे भी पेमेंट वगैरह कर सकते हैं। मान लो कि आपकी बैंक ठीक से काम नहीं कर रही है तो आप अपने डेबिट कार्ड या फिर जो आपने credit card add किया है उससे भी आप पेमेंट कर पाएंगे। लेकिन इसमें कंडीशन ये होती है कि जब आप इसमें अपना डेबिट कार्ड या फिर credit card add करते हैं तो उसमें आप नॉर्मल यूपीआई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं। आपको किसी मर्चेंट को पेमेंट करना होता है या फिर आपको मोबाइल रिचार्ज बिल वगैरह पे करना होता है, तभी आप उससे कर पाते हैं। और अब आते हैं कि आप इसमें अपना रुपए का डेबिट कार्ड या फिर credit card add कैसे करेंगे। तो इसको ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको debit card and credit card का ऑप्शन मिल जाता है और इसी पर क्लिक करके आप अपने रुपए के डेबिट कार्ड या credit card को ऐड कर सकते हैं। तो मैं आपको नॉर्मल डेबिट कार्ड या credit card रुपए वाला ऐड करके आपको दिखाने वाला हूं। तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो भी आपका कार्ड है उसका आप यहाँ पर कार्ड नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको उसकी वैलिडिटी डाल देनी है जब तक वो वैलिड है। उसके बाद यहाँ पर आप सीवीवी डालेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। लेकिन अगर आप अपना credit card add करना चाहते हैं यूपीआई के लिए, तब आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और उसके बाद आपके इस मोबाइल नंबर के द्वारा इन बैंकों में से किसी में भी अगर कोई credit card लिया गया होगा तो आपको अपनी उसी बैंक पर क्लिक कर देना है। जैसे मान लो कि आपने एचडीएफसी का कोई credit card लिया है इस मोबाइल नंबर से, तो आपको एचडीएफसी पर क्लिक करना है और उसके बाद जो भी आपका credit card होगा उसे ऑटोमेटिक ये फेज कर लेगा। मैंने यहाँ पर कोई भी credit card नहीं लिया हुआ है, इसीलिए यहाँ पर ये फेज नहीं कर पाया है और मैं आपको इसमें अपना डेबिट कार्ड ऐड करके दिखाने वाला हूं और मेरा डेबिट कार्ड ये है, इसी को मैं आपको इसमें अभी लिंक करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपने डेबिट कार्ड की सारी डिटेल्स को डाल दिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने 16 डिजिट का कार्ड नंबर डाल दिया है, उसकी वैलिडिटी को भी डाल दिया है और उसका जो सीवीवी नंबर है उसे भी यहाँ पर डाल दिया है। इसके बाद अगर आप अपना निक नेम डालना चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको बताया जाता है कि इसमें जब आप इसको ऐड करोगे तो इसको ऑथेंटिकेट करने के लिए आपके कार्ड से दो रुपये काटे जाएंगे, चार्ज लिया जाएगा। लेकिन ये दो रुपये एक दिन के बाद फिर से आपके यहाँ पर मतलब जमा हो जाएंगे आपकी बैंक में। मतलब ये सिर्फ ऑथेंटिकेट के लिए कट किए जाते हैं ताकि आपका डेबिट कार्ड ऑथेंटिकेट हो जाए। साथ ही आपको इसमें यह भी बताया जाता है कि आरबीआई की रेगुलेशन के हिसाब से आपका सीवीवी नंबर इसमें यहाँ पर रिकॉर्ड में नहीं सेव किया जाएगा।
इसीलिए जब भी आप अपने इस डेबिट कार्ड से कोई भी ट्रांजैक्शन करोगे तो वहाँ पर आपको अपना सीवीवी नंबर डालना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, तभी आपकी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होगी। तो आप यहाँ ऐड पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो आपका यहाँ पर कार्ड है वो आपके मोबाइल फ़ोन में ऐड हो जाएगा। लेकिन उसके पहले इसमें हो सकता है कि कोई ओटीपी आए। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया है, तो वो ओटीपी मैं यहाँ पर डाल दूंगा। और उसको डालने के बाद जैसे ही आप मेक पेमेंट पर क्लिक करोगे, देन उसके बाद ये जो दो रुपये की ट्रांजैक्शन है ये कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन ये दो रुपये बाद में आपकी बैंक में आ भी जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गई है और उसके बाद मेरा जो डेबिट कार्ड है वो भी इसमें ऐड हो गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने rupay dabit card को PhonePe में ऐड कर सकते हैं और इसके बाद आप इससे जो भी ट्रांजैक्शन करना चाहें कर सकते हैं। लेकिन इससे वही ट्रांजैक्शन होंगी जो यहाँ पर बिजनेसेस होंगी, मतलब जैसे बिजनेस अकाउंट में ट्रांसफ़र की जाएंगी या फिर आप कोई लोन रीपेमेंट या मोबाइल रिचार्ज वगैरह करोगे तो उसमें ही ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट होंगी। इसके अलावा आप इससे कहीं पर पैसे वगैरह ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, जैसे यूपीआई के थ्रू, मोबाइल नंबर के थ्रू। ये सारे ट्रांजैक्शन rupay dabit card से नहीं होते हैं। इसी जगह अगर आप अपना credit card add करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ से अपना credit card जिस बैंक का है उसको चूज़ करना होगा, उसका आपको वहाँ पर यूपीआई पिन सेट करना होगा और फिर उससे ट्रांजैक्शन यूपीआई पिन से हुआ करेंगे। लेकिन डेबिट कार्ड में क्या होता है कि आपको सीवीवी नंबर डालना होता है, उसी से ट्रांजैक्शन होती हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने rupay dabit card या फिर credit card को PhonePe में ऐड करना सीख गए होंगे। अगर सीख गए हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।